नमस्कार दोस्तों, क्लास ट्वेल्व हिंदी पाठों की श्रृंखला में अभिव्यक्ति एवं माध्यम से, जो कि हिंदी की बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक है, जो कि क्लास इलेवेंथ में भी है और ट्वेल्थ में भी है। और अगर आपके पास बुक ना हो तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगा, वहाँ से जाके आप ये अपनी किसी भी सब्जेक्ट की बुक है जो वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और विभिन्न पाठों को वहाँ पर डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। तो आई होप दोस्तों आपको वीडियो जो है पसंद आ रही होंगी। और आज पढ़ते हैं कि कैसे बनता है रेडियो नाटक, जिसमें कि नेमीचंद्र नेमीचंद जैन जी जो हैं मशहूर रंगकर्मी और साहित्यकार रहे रहे हैं, रह चुके हैं। उनका मानना है कि यह एक कष्टदायक सच्चाई है कि एक स्वतंत्र साहित्यिक विधा के रूप में रेडियो नाटक हिंदी में अभी तक कोई जगह नहीं बना पाया है। उनका ऐसा मानना था नेमीचंद जैन जी का। जहाँ पर बात करते हैं कि रेडियो नाटक में हम आज अध्ययन करेंगे कि रेडियो नाटक की परंपरा क्या है, सिनेमा, रंगमंच, रेडियो नाटक समानता और अंतर इसके क्या क्या हैं, रेडियो नाटक में ध्वनि संकेतों की क्या महत्ता है, वहीं रेडियो नाटक की अवधि और इसके पात्र कौन-कौन से होते हैं। तो जानते हैं कि आज से कुछ दशक पहले एक ज़माना ऐसा भी था जब दुनिया में ना टेलीविज़न था और ना ही कंप्यूटर। सिनेमा हॉल और थिएटर तो थे, लेकिन उनकी संख्या आज के मुकाबले काफ़ी कम होती थी और एक आदमी के लिए वे आसानी से उपलब्ध भी नहीं थे। ऐसे समय में घर बैठे मनोरंजन का जो सबसे सस्ता और सहजता से प्राप्त साधन था वह था रेडियो। रेडियो पर खबरें आती थीं, ज्ञानवर्धक कार्यक्रम आते थे, खेलों का आंखों देखा हाल प्रसारित होता था। एफएम चैनलों की जगह गीत संगीत की भरमार रहती थी। टीवी धारावाहिकों और टेलीफिल्मों की कमी को पूरा करते थे। रेडियो पर आने वाले नाटक हिंदी साहित्य के तमाम बड़े नाम साहित्यिक रचना के साथ साथ रेडियो स्टेशनों के लिए नाटक भी लिखते थे और उस समय ये बड़े सम्मान की बात मानी जाती थी। हिंदी व अन्य भारतीय भाषाओं के नाट्य आंदोलन के विकास में रेडियो नाटक की अहम भूमिका रही है। हिंदी के कई नाटक जो बाद में रंगमंच पर भी बेहद कामयाब रहे, मूलतः रेडियो के लिए लिखे गए थे। धर्मवीर भारती कृत अंधायुग और मोहन राकेश का आषाढ़ का एक दिन इसके श्रेष्ठ उदाहरण के, के रूप में निकल के सामने आते हैं। मोहन राकेश का एक नाटक था आषाढ़ का एक दिन, वहीं धर्मवीर भारती कृत या रचित जिसे बोलते हैं अंधा युग, तो ये रेडियो नाटक महत्वपूर्ण उस समय हुआ करते थे। लेकिन फिलहाल हम इस पर ध्यान देने देंगे कि रेडियो नाटक कैसे लिखा जाता है।
सिनेमा और रंगमंच की तरह रेडियो नाटक भी चरित्र होते हैं, इसमें भी चरित्र होते हैं और उन चरित्रों के आपसी संवाद होते हैं और इन्हीं संवादों से जो है, जो संवाद के ज़रिए आगे बढ़ती है, क्या है वो कहानी, क्या बढ़ती है कहानी। बस सिनेमा और रंगमंच की तरह रेडियो नाटक में विजुअल्स अर्थात दृश्य नहीं होते बस, और यही सबसे बड़ा अंतर है। रेडियो नाटक तथा सिनेमा या रंगमंच के माध्यम में रेडियो पूरी तरह से श्रव्य माध्यम है, इसलिए रेडियो नाटक का लेखन सिनेमा व रंगमंच के लेखन से थोड़ा भिन्न है, भिन्न भी है और थोड़ा मुश्किल भी। आपको सब कुछ संवादों और ध्वनि प्रभावों के माध्यम से संप्रेषित करना होता है। यहाँ आपकी सहायता के लिए न मंच सज्जा तथा वस्त्र सज्जा है और न ही अभिनेता के चेहरे की भाव भंगिमाएँ आपको नजर आएंगी, वरना बाकी सब कुछ वैसा ही है। एक कहानी, कहानी का वही ढांचा, शुरुआत, मध्य, अंत, इसे यूँ भी कह सकते हैं कि परिचय, द्वंद्व, समाधान। बस ये सब होगा आवाज़ के माध्यम से, केवल आवाज़ के माध्यम से। कहानी की विस्तृत जानकारी आपको कथा लेखन और नाट्य लेखन के अध्यायों से मिल गई ही होगी। सबसे पहले बारी आती है कहानी चुनने की, कि कहानी आपकी मौलिक हो या चाहे किसी और स्रोत से ली, ली हुई हो। उसमें निम्न बातों का ज़रूर ध्यान रखना होगा। कहानी ऐसी ना हो जो पूरी तरह से एक्शन अर्थात हरकत पर निर्भर करती हो, क्योंकि रेडियो पर बहुत ज़्यादा एक्शन सुनना उबाऊ हो सकता है। मान लीजिए कि आपकी पूरी कहानी का आधार पीछा करना है। अपराधी अपराध करके भाग रहा है, पुलिस उसके पीछे लगी है और बीच बीच में दिलचस्प नाटकीय घटनाएं घटती हैं। अब सिनेमा में इसे बड़ी खूबसूरती से पेश किया जा सकता है, लेकिन रेडियो में ये कथानक शायद अपना पूरा असर बनाने में कामयाब ना हो, क्योंकि सिर्फ आवाज़ों की मदद से आप अपराधी और पुलिस की भागदौड़ से पैदा होने वाले रोमांच का सृजन नहीं कर पाएंगे। या मान लीजिए आपकी कहानी क्रिकेट या फुटबॉल जैसे खेल के इर्द गिर्द बनी हुई है। अब इस पर अच्छा सिनेमा तो बन सकता है, लेकिन रेडियो नाटक नहीं बन सकता। वहाँ पर रेडियो नाटक का निषेध हो पाता है। इसलिए कहानी का चुनाव अपने माध्यम को समझ समझते हुए करिए। दूसरी बात, आमतौर पर रेडियो नाटक की अवधि पंद्रह मिनट से तीस मिनट की होती है। उसके दो कारण हैं। श्रव्य माध्यम में नाटक या वार्ता जैसे कार्यक्रमों के लिए मनुष्य की एकाग्रता की अवधि पंद्रह तीस मिनट ही होती है, इससे ज़्यादा नहीं। दूसरे, सिनेमा या नाटक में दर्शक अपने घरों से बाहर निकलकर किसी अन्य सार्वजनिक स्थान पर एकत्रित होते हैं। इसका मतलब वो इन आयोजनों के लिए एक प्रयास करते हैं और अनजाने लोगों के एक समूह का हिस्सा बनकर प्रेक्षागृह में बैठते हैं।
अंग्रेजी में इन्हें कैप्टिव ऑडियंस कहते हैं। अंग्रेजी में जो कि लोग बैठते हैं प्रेक्षागृहों में, उन्हें कैप्टिव ऑडियंस कहा जाता है, अर्थात एक स्थान पर कैद किए गए दर्शक। जबकि टीवी या Radio ऐसे माध्यम हैं जो कि आमतौर पर इंसान अपने घर में अपनी मर्जी से इन्हें यंत्रों पर आ रहे कार्यक्रमों को देखता सुनता है। सिनेमा घर या नाट्य घर में बैठा दर्शक थोड़ा बोर हो जाएगा, लेकिन आसानी से उठकर नहीं जाएगा नहीं। पूरे मनोयोग से जो कार्यक्रम देखने आया है देखेगा, जबकि घर पर बैठकर Radio सुनने वाला श्रोता मन उचटते ही किसी और स्टेशन के लिए सुई घुमा सकता है और उसका ध्यान कहीं और भी भटक सकता है। इसलिए अमूमन रेडियो नाटक की अवधि छोटी होती है और अगर आपकी कहानी लंबी है तो फिर भी वह एक धारावाहिक के रूप में पेश की जा सकती है, जिसकी हर कड़ी पंद्रह या तीस मिनट की होगी। जहाँ एक बात और समझ लीजिए कि Radio पर निश्चित समय पर निश्चित कार्यक्रम आते हैं, इसलिए उनकी अवधि भी निश्चित होती है। पंद्रह मिनट, तीस मिनट, पैंतालीस मिनट और ज़्यादा से ज़्यादा एक घंटा, साठ मिनट जैसे कहते हैं। क्योंकि अब आपके रेडियो नाटक की अवधि ही सीमित है तो फिर अपने आप ही पात्रों की संख्या भी सीमित हो जाएगी, क्योंकि श्रोता सिर्फ आवाज़ के सहारे चरित्रों को याद रख पाता है। ऐसी स्थिति में रेडियो नाटक में यदि बहुत ज़्यादा किरदार हैं तो उनके साथ एक रिश्ता बनाए रखने में श्रोता को दिक्कत होगी। अगर संख्याओं में बात करनी है तो हम इस प्रकार कह सकते हैं कि पंद्रह मिनट की अवधि वाले रेडियो नाटक में पात्रों की अधिकतम संख्या जो है पाँच या छः हो सकती है। तीस चालीस मिनट की अवधि वाले नाटक में अठारह वो सॉरी आठ से बारह पात्रों की जो संख्या हो सकती है। अगर एक घंटे या उससे ज़्यादा अवधि का रेडियो नाटक लिखना ही पड़ जाए तो उसमें पंद्रह से बीस पात्र भूमिका गढ़ी जा सकती हैं, अर्थात पात्रों की संख्या पंद्रह से बीस हो सकती है। पात्रों की संख्या के मामले में दो संकेत और उपरोक्त बताई गई संख्याएँ एक अंदाज़ा मात्र हैं, अर्थात पंद्रह मिनट के रेडियो नाटक में अगर ज़रूरत है तो सात आठ किरदार भी हो सकते हैं, लेकिन यह संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ाई तो जैसा पहले ही कहा था कि श्रोता के लिए मुसीबत खड़ी हो सकती है। दूसरे, जब हम हम जब इन संख्याओं की बात कर रहे हैं तो ये प्रमुख और सहायक भूमिकाओं की संख्या है, छोटे मोटे किरदारों की गिनती इसमें नहीं की गई है। मतलब फेरी वालों की एक आवाज़ या पोस्टमैन का एक संवाद या न्यायालय में जज का सिर्फ ऑर्डर ऑर्डर कहना आदि, इस प्रकार के जो पात्र होते हैं उनकी संख्या काउंट नहीं की जाती है। तो हमने देखा कि रेडियो नाटक के लिए कहानी का चुनाव करते समय हमें तीन मुख्य बातों का ख्याल रखना होता है। कहानी सिर्फ घटना प्रधान ना हो। सबसे पहली बात जो है, जो कहानी है वह एक सिर्फ घटना प्रधान ही ना हो, उसकी अवधि बहुत ज़्यादा ना हो, धारावाहिक की बात दीगर है तथा पात्रों की संख्या सीमित हो। अब बारी आती है रेडियो नाटक लिखने की। जैसा कि पहले भी जिक्र हुआ था कि मंच का नाट्य लेख, फिल्म की पटकथा और रेडियो नाट्य लेखन में काफ़ी समानता है। सबसे बड़ा फर्क यही है कि इसमें दृश्य गायब हैं। उसका निर्माण भी ध्वनि प्रभावों और संवादों के जरिए करना होगा। यहाँ एक बात और समझ लीजिए कि ध्वनि प्रभाव में संगीत भी शामिल है। अपनी बात को और बेहतर ढंग से समझने के लिए एक उदाहरण की मदद लेते हैं। मान लीजिए कि एक दृश्य है, एक दृश्य कुछ इस प्रकार का है कि रात का समय है और जंगल में तीन बच्चे राम, श्याम, मोहन रास्ता भटक गए हैं। फिल्म या मंच पर इसे प्रकाश, लोकेशन या मंच सज्जा, ध्वनि प्रभावों और अभिनेताओं की भाव भंगिमा से दिखाया जा सकता है। रेडियो के लिए इसका लेखन कुछ इस प्रकार होगा कि जैसे पहला हिस्सा जो है कटवन जिसे बोलते हैं या पहला हिस्सा जिसे कहते हैं कि जंगली जानवरों की आवाज़ें, डरावना संगीत, पदचाप का स्वर। राम कहता है कि श्याम मुझे डर लग रहा है, कितना भयानक जंगल है। वहीं श्याम कहता है कि डर तो मुझे भी लग रहा है राम, इतनी रात हो गई, घर में अम्मा बाबू सब परेशान होंगे। राम कहता है कि ये सब नालायक मोहन की वजह से हुआ है। मोहन की नकल करते हुए जंगल से चलते हैं, मुझे एक छोटा रास्ता मालूम है। वहीं श्याम कहता है चौंक कर, अरे मोहन कहाँ रह गया, अभी तो यहीं था। आवाज़ लगाकर मोहन मोहन। तो राम कहता है कि लगभग रोते हुए कि हम कभी घर नहीं पहुंच पाएंगे। वहीं श्याम कहता है चुप रहो। आवाज़ लगाते हुए मोहन, अरे मोहन हो। इस प्रकार तब मोहन कहता है दूर से नज़दीक आती आवाज़, आ रहा हूँ, वहीं रुकना, पैर में कांटा चुभ गया था, नज़दीक ही कोई पंछी पंख फड़फड़ाता भयानक स्वर करता उड़ जाता है। राम चीख पड़ता है। राम कहता है श्याम बचाओ। मोहन कहता है जो नज़दीक आ चुका है, डरपोक कहीं का। राम कहता है डरे शर्मा, ओ वो क्या था, वो क्या था। मोहन कहता है कोई चिड़ी चिड़िया थी, हम लोगों की आवाज़ों से वो खुद डर गई थी। एक नंबर के डरपोक हो तुम दोनों। कौन कहता है? मोहन। वहीं श्याम कहता है कि मोहन रास्ता भटका भटका दिया, अब बहादुरी दिखा रहा है।
यह दृश्य इसी तरह चलेगा। आपने गौर किया होगा कि शुरू में हमने अंक या दृश्य की जगह कट या हिस्सा लिखा है। दरअसल रेडियो नाटक में दृश्य नहीं होता। कह सकते हैं कि इसमें दृश्य पूरी तरह से वर्जित होता है, पूरी तरह से वर्जित। इसलिए इसकी बजाय अंग्रेजी शब्द कट लिखने की परिपाटी है। वैसे ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है, आप अलग-अलग दृश्यों या हिस्सों को अपने तरीके से दर्शा सकते हैं। महत्वपूर्ण है संवाद और ध्वनि प्रभाव। इसके लिए सबसे जो महत्वपूर्ण बात निकल के आती है कि इसमें संवाद होता है और केवल ध्वनि का प्रभाव होता है। हमने शुरू में ही ध्वनि प्रभावों से जंगल या किसी खुली जगह का संकेत दे दिया है। फिर राम भी अपने संवाद में कहता है कि कितना भयानक जंगल है, अर्थात ये लोग इस समय जंगल में हैं, तो ये बात श्रोता को मालूम हो गई है। अब श्याम अगले अपने अगले संवाद में इतनी रात हो गई, अर्थात स्थान, जंगल, समय, रात, इन सब का ज्ञान हो रहा है। अगर हमें समय और ज़्यादा स्पष्ट करना है तो श्याम का संवाद कुछ इस प्रकार हो सकता था कि रात के बारह बज गए, घर में अम्मा बाबू सब परेशान होंगे। तात्पर्य यह है कि आप संवादों के द्वारा दृश्य का देश काल स्थापित कर सकते हैं। बस शर्त यह है कि वो स्वाभाविक होना चाहिए, ज़बरदस्ती ठूंसा हुआ ना लगे, अर्थात उसमें ज़बरदस्ती वो एडिटिंग ना लगे। मसलन श्याम अगर ये संवाद कहे कि राम रात के बारह बजे हैं और मुझे डर लग रहा है, साफ दिखाई देता है कि मात्र सूचना देने के अंदाज में संवाद लिखा गया है। हम आगे देखते हैं कि दृश्य हमें और क्या-क्या जानकारी दे रहा है। तीन दोस्त हैं, राम, श्याम, मोहन। तीनों कहीं से घर, वापस घर आ रहे थे। मोहन ने सुझाव दिया कि उसे जंगल से होकर जाने वाला कोई रास्ता पता है। तीनों ने जल्दी घर पहुंचने की ललक में वो राह पकड़ ली और अब भटक गए हैं। हमें यह भी पता चलता है कि सबसे ज़्यादा डरा हुआ राम है। डर श्याम को भी लग रहा है, लेकिन वो उस पर काबू करने की कोशिश कर रहा है। तीनों में सबसे बेफिक्र मोहन है। रेडियो नाटक में पात्रों संबंधी तमाम जानकारी हमें संवादों के माध्यम से मिलती है। उनके नाम, आपसी संबंध, चारित्रिक विशेषताएं, ये सभी हमें संवादों द्वारा ही उजागर करना होता है। भाषा पर भी आपको विशेष ध्यान रखना होगा। वो पढ़ा लिखा है कि अनपढ़, शहर का या गांव का, क्या वो किसी विशेष प्रांत का है, उसकी उम्र क्या है, वो क्या रोजगार धंधा करता है। इस तरह की तमाम जानकारियाँ उस चरित्र की भाषा को निर्धारित करेंगी। फिर पात्रों का आपसी संबंध भी संवाद की बनावट पर असर डालता है। एक ही व्यक्ति अपनी पत्नी से अलग ढंग से बात करेगा, अपने नौकर से अलग ढंग से, अपने बॉस के प्रति सम्मानपूर्वक रवैया अपनाएगा तो अपने मित्र और अन्य के प्रति उस, उसका बराबरी और गर्मजोशी का व्यवहार होगा। ये सब प्रकट होगा उसके संवादों से। यूँ तो ये सब कुछ फ़िल्मों और मंच के लिए लिखे गए संवादों पर भी लागू होता है, लेकिन Radio क्योंकि मूलतः संवाद प्रधान माध्यम है, इसलिए यहाँ इसका खास ध्यान रखना होगा, होता है कि संवाद से ही संबंधित एक तथ्य और है, और ये विशेषकर रेडियो नाटक पर लागू होता है, क्योंकि Radio में कौन किससे बात कर रहा है हम देख नहीं पाते, इसलिए संवाद जिस चरित्र को संबोधित है उसका नाम लेना जरूरी होता है, खासतौर पर जब दृश्य में दो से अधिक पात्र हों। इसके अलावा रेडियो नाटक में कई बार कोई पात्र विशेष जब कोई हरकत, कोई एक्शन करता है तो उसे भी संवाद का हिस्सा बनना पड़ता है। उदाहरण के लिए हमारा चरित्र पार्क में है और उसे बेंच पर बैठना है तो उसका संवाद कुछ इस तरह होगा कि कितनी गर्मी है आज पार्क में, चलूँ कुछ देर इस बेंच पर ही बैठ जाऊँ, और वो आह की ध्वनि करता बेंच पर बैठ जाता है। तो उपरोक्त लिखी बातों को और बेहतर ढंग से समझने के लिए हम जगदीश चंद्र माथुर जी के एक नाटक का अंश है जो कि रेडियो नाटक में रूपांतरित करते हैं, उसे देख सकते हैं, समझ सकते हैं। उससे यहाँ हास्य भाव को पेश करने वाला संगीत संगीत मध्यम पड़ता है। अधेड़ उम्र के बाबू रामस्वरूप का स्वर उभरता है। बाबूजी कहते हैं, कब धीरे धीरे चल, लकड़ी के तख्ते की दीवार से टकराने की आवाज़ आती है। बाबू कहता है, अरे अरे, एक तख्त बिछाने में ड्राइंग रूम की सारी दीवारें तोड़ेगा क्या? अब तख्त को उधर मोड़ दे, अरे उधर, बस बस। नौकर कहता है, बिछा दूं साहब? बाबू कहता है तेज स्वर में, और क्या करेगा? परमात्मा की यहाँ अकल बट रही थी तो तू देर से पहुँचा था क्या? नकल करते हुए, बिछा दूं साहब? और ये पसीना किस लिए बहाया है? तख्त को ज़मीन पर रखने की ध्वनि का प्रभाव, साथ ही नौकर की हंसी का स्वर। नौकर, हे हे हे। बाबू हंसता क्यों है? अबे हमने भी जवानी में कसरतें की हैं, कलसों से नहाता था लोटों की तरह। ये तख्त क्या चीज़ है? अच्छा सुन रतन, भीतर जा और बहू जी से दरी मांग ला इसके ऊपर बिछाने के लिए। रतन जाता है, जी साहब। बाबू थोड़ा स्वर बढ़ाकर मानो पीछे से आवाज़ दे रहे दे रहे हों, और चद्दर भी कल जो धोबी के यहाँ से आई है वही भी वही लेते आना। तो रतन कहता है, मानो दूर से ही जवाब दे रहा हो, जी साहब। बाबू रामस्वरूप कोई भजन गुनगुनाते हैं, शायद दर्शन दो घनश्याम, नाथ मोरिया अखियाँ आँखियाँ प्यासी हैं। फिर स्वयं से कहते हैं, कि ओहो, एकदम नालायक है ये रतन, देखो कैसी धूल जमी है कुर्सियों पर, ये गुलदस्ता भी जैसे बाबा आदम के ज़माने से साफ नहीं हुआ है। क्या सोचेंगे लड़के वाले। ओफो, अब ये झाड़न भी गायब है, अभी तो यहीं था। हाँ ये रहा। कपड़े के झाड़न से कुर्सी साफ करने की आवाज़ के साथ साथ बाबूजी का एकालाप जारी रहता है। बाबू, आज ये लोग उमा को देखकर चले जाएं, फिर खबर लेता हूँ। श्रीमती जी भी और इस गधे रतन की भी चौंक कर, ये क्या दोनों इधर ही आ रहे हैं? रतन खाली हाथ आता है। प्रेमा कहती गुस्से में, मैं कहती हूँ कि तुम्हें इस वक्त धोती की क्या ज़रूरत पड़ गई, एक तो वैसे ही जल्दी जल्दी में। बाबू कहता आश्चर्य से, धोती? प्रेमा, हाँ अभी तो बदल कर आए हो। बाबू, लेकिन तुमसे धोती मांगी किसने? प्रेमा, यही तो कह रहा था रतन। बाबू, क्यों बे रतन, तेरे कानों में डांट लगी है क्या? मैंने कहा था धोबी धोबी के यहाँ से जो चद्दर आई है या चादर आई है उसे मांग ला, अब तेरे लिए दूसरा दिमाग कहाँ से लाऊं, उल्लू कहीं का। प्रेमा कहती, अच्छा जा पूजा वाली कोठरी में लकड़ी के बक्से के ऊपर धुले कपड़े रखे हैं ना, उन्हीं में से एक चादर उठा ला। रतन, और दरी बीबी जी? प्रेमा, दरी यहीं तो रखी है कोने में, वो पड़ी है। बाबू, दरी हम उठा लेंगे, तू चादर लेकर आ, और सुन बीबी जी के कमरे से हारमोनियम भी लेते आना, अब जल्दी जा। रतन, जी साहब। बाबू, आओ तब तक हम दोनों दरी बिछा देते हैं, जरा पकड़ो उधर से इसे, एक बार फिर झटक देते हैं। दरी के झटकने का स्वर, बाबूजी के खांसने का स्वर। बाबू खांसते खांसते, ओहो कितनी गर्द भरी है इस दरी में। तो ये दृश्य इसी प्रकार चलता रहेगा। अब देखा जाए तो नाटक के आलेख और Radio के आलेख में कोई खास फर्क नज़र नहीं आएगा। अर्थात नाटक के आलेख में और Radio के आलेख में कोई खास फर्क नज़र नहीं आएगा, लेकिन कुछ छोटे-छोटे अंतर हैं और यही अंतर रेडियो नाटक के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण बन जाते हैं। हम बताएं, इसे बेहतर होगा कि आप स्वयं ही दोनों दृश्यों की तुलना कीजिए और दोनों आलेखों में क्या अंतर होता है उन्हें खोजिए और ये भी समझने की कोशिश कीजिए कि ये अंतर आखिर क्यों होता है। तो I hope दोस्तों आपको यह पार्ट आसानी से समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने मित्रों फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, जिससे कि विभिन्न पाठों की श्रृंखला को समझने में आपकी सहायता हो सके, जो कि विभिन्न एग्जाम्स में इन्हीं से क्वेश्चन अक्सर देखने को मिलते हैं। धन्यवाद।